Hi guys and welcome back to our YouTube channel. केम छो बधा मजामा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसे कि आप लोग टाइटल एंड थंबनेल देख के आए हो, मैंने जो है एंजल वन में प्रॉफिट बुक कर लिया है। तो आज की वीडियो में जो है मैं सिखाने वाला हूँ कि कैसे जो है मैंने ट्रेड प्लान किया, कैसे मैंने स्टॉक में पिरामिडिंग की दो बार एंड कैसे जो है मैंने ओवरऑल ट्रेड को जो है पूरा हैंडल किया। एंड पहले हम लोग देखेंगे प्रॉफिट कितना मेरे को प्रॉफिट मिला है एंजल वन के स्टॉक में से, एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे जो है ओवरऑल हमारा एनालिसिस बैठा था एंजल वन में। तो चलिए मूव ऑन करते हैं हमारे वीडियो में। अगर आप लोग नए हो हमारे यूट्यूब चैनल में तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब करके जाना एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन कर लेना। तो चलिए देखते हैं पहले कितना प्रॉफिट मैंने जो है ऑन किया है एंजल वन में से, एंड उसके बाद चलते हैं हम लोग लर्निंग पर्पस के ऊपर। एंड ये वीडियो पूरा का पूरा लर्निंग पर्पस के लिए मैं बना रहा हूँ एंड आपको भी थोड़ा मोटिवेट हो कि नहीं हम लोग जो है इक्विटी में से जो है अच्छा रिटर्न कैप्चर कर सकते हैं मार्केट में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये आप लोग देख रहे हो मेरा पी एन एल, आप लोग देखोगे तो ज़ीरोधा का जो है मैंने ओपन किया हुआ है मेरा पी एन एल, इक्विटी सेगमेंट है हमारा। एंड अभी हम लोग देखें तो यहाँ पे आप लोग को देखने मिलेगा सिंबल नेम जो एंजल वन है, क्वांटिटी 85। ये मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कैसे मैंने जो है पिरामिडिंग की एंड क्या पर्पस से पिरामिडिंग की। तो ओवरऑल आप लोग देखोगे तो समवेयर अबाउट 42,486 रुपीज़ का जो है मैंने यहाँ पे ओवरऑल प्रॉफिट किया हुआ है इस ट्रेड में। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो परसेंटेज तो 20.59, बट ये मेरा एवरेज करके प्राइस ऊपर आया है। इनिशियल मेरी एंट्री से जो है मैंने 30% ओवरऑल इस ट्रेड में कमाया हुआ है। तो चलिए पूरा का पूरा मैं आपको ट्रेड कैसे प्लान किया वो मैं समझाता हूँ एंड उसके बाद कैसे कैसे जो है मैंने पिरामिडिंग किया पूरा का पूरा आपके साथ लर्निंग शेयर कर देता हूँ। ये तो आप लोगों ने देख लिया, ओवरऑल 42,486 रुपीज़ हम लोग ने एंजल वन में से कमाए। ये किसी के लिए ज़्यादा हो सकता है अमाउंट, किसी के लिए कम भी हो सकता है, बट मेरे जो कैपिटल है उसके ऊपर जो है मैंने बहुत ही अच्छा जो है ट्रेड में प्रॉफिट कमाया हुआ है। तो चलिए मूव ऑन करते हैं हमारे लर्निंग पार्ट के ऊपर। यहाँ पे आप मैंने जो है अपना प्रॉफिट दिखा दिया। अब वीडियो क्लोज करके मत जाना, लर्निंग सीख के जाओ। मैं लर्निंग पर्पस से जो है वीडियोस बनाता हूँ, आप लोग इंडिपेंडेंटली ट्रेड करो एंड पैसा कमाओ, ऐसा मैं आ, सोच रखता हूँ। तो प्लीज़ आप लोग पूरा वीडियो देखें। प्रॉफिट दिखाना बड़ी बात होती है कोई भी ट्रेडर के लिए, तो मैं ट्रांसपेरेंसी रखना चाहता हूँ, इसलिए जो है मैंने प्रॉफिट दिखा रहा हूँ। एंड अभी चलिए मूव ऑन करते हैं हमारे ट्रेड एनालिसिस पार्ट के ऊपर। ये आप लोग देख रहे हो एंजल वन का वीकली टाइम फ्रेम। अभी हम लोग जो है डेली टाइम फ्रेम में चलते हैं एंड कैसे जो है मैंने ट्रेड प्लान किया, किस दिन मैंने जो है बाइंग की, सब कुछ मैं आपको सिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो है एक बार रिप्ले लगा देता हूँ, पहले से ही हम लोग देखते हैं कि कैसे जो है ट्रेड हमारा जब बना नहीं था, एक्टिव नहीं हुआ था, तब कैसा दिख रहा है। तो पूरा स्लो वीडियो होगा, बहुत बड़ा भी वीडियो होगा, बट आप लोग लर्निंग लेके जाना। एंजल वन का समवेयर अबाउट ब्रेकआउट आया था 2000 रुपीज़ के अराउंड 2023 अगस्त के बाद आया था हमारा ब्रेकआउट। स्टॉक ऑलमोस्ट देखोगे तो 90 से 100 परसेंट हमको रिटर्न दिया। 2000 वाला स्टॉक ऑलमोस्ट 4000 रुपीज़ हो गया था। फिर कुछ भी हुआ स्टॉक में, अर्निंग्स ठीक आई, कोई भी वजह से स्टॉक में जो है गिरावट आई। अभी हम लोग रिटेस्ट किसे कहते हैं कोई भी स्टॉक को, जो ब्रेकआउट हुआ था जिस स्टॉक का जो एरिया था ब्रेकआउट का, वो एज अ अभी सपोर्ट की तरह वर्क करेगा। तो स्टॉक क्या किया, रिटेस्ट किया स्टॉक ने। एंड हम लोग जो है डायरेक्टली कोई भी स्टॉक में रिटेस्ट जब होता है तो बाय नहीं करते हैं, हम लोग डोजी काइंड ऑफ पैटर्न देखते हैं या तो कोई एक कंसोलिडेशन पैटर्न देखते हैं। अगर वो हाई ब्रेक होता है डोजी का या तो कंसोलिडेशन फेस का, तभी हम लोग जो है ट्रेड में एंटर होते हैं। तो इस स्टॉक में भी जो है अच्छा हम लोग को मोमेंटम मिल रहा था। अगर आप लोग देखोगे इस ट्रेड में तो यहाँ पे जो है वीकली टाइम फ्रेम है ये फर्स्ट ऑफ ऑल, तो स्टॉक ने क्या किया, एक बार यहाँ पे नीचे आया 2000 के अराउंड आया स्टॉक एंड वहाँ से जो है मुड़ गया। दूसरी बार सेम हम लोग बात करें पिछले वीक का जो हाई था वहाँ पे आके रेजिस्टेंस लिया, वापस से नीचे चला गया। तीसरे वीक में भी आप लोग देखोगे तो वहीं से स्टॉक जो है मुड़ने लगा। तो एक स्टॉक का जो है रेंज हो गई 2300 से लेके 2000 के बीच में तो रेंज हो गई थी स्टॉक की। तो हम लोग ने क्या किया कि 2320 का जो है हम लोग ने रेजिस्टेंस मार्क कर दिया। हमको जो है पहले से ही ट्रेड को जो है प्लान करके रखना है। अभी इसमें मैंने क्या किया, अलर्ट सेट कर दिया समवेयर अबाउट 2300 के पास कि अगर ये स्टॉक जो है 2320 का जो है ब्रेकआउट होता है तभी मैं इस स्टॉक में बाइंग करूँगा। तो यहाँ पे क्या होता है दूसरे दिन, यहाँ पे आप लोग देख रहे हो डेली टाइम फ्रेम लगा देता हूँ। तो स्टॉक नीचे आया हमारा, फिर देखो यहाँ पे जो है ब्रेकआउट हुआ नाइनटीन्थ अगस्त को। तो फर्स्ट जो है मेरी पोजीशन यहाँ पे बनी थी वो थी नाइनटीन्थ अगस्त को। ये वाले दिन पे आप लोग देखोगे ब्रेकआउट हुआ, तभी मैंने जो है स्टॉक को बाय कर लिया। आप लोग को मैं जो है ब्रेकडाउन दिखाता हूँ। आप लोग देखोगे यहाँ पे तो फर्स्ट मेरी एंट्री हुई थी नाइनटीन्थ जीरो एट मीन्स नाइनटीन्थ अगस्त को। एंड सेम जो है ये ट्रेड मैंने मेंबर्स ओनली जो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर है वो शेयर किया हुआ था। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखोगे टू मंथ्स अगो आप लोग देखो keep an eye on Angel One looks good about two three two zero. जो मैं खुद बाय करता हूँ वो मैं इसमें शेयर करता हूँ एंड उस यहाँ पे जो है लर्निंग के लिए मैं शेयर करता हूँ, कोई भी टिप्स सेल नहीं करता, वो बात आप लोग ध्यान रखना। तो समवेयर अबाउट स्टॉक चल रहा था टू टू सेवन सिक्स कह रहा हूँ, तभी आप लोग देखोगे ये डॉटेड लाइन वो मैंने यहाँ पे जो है मार्क करके ही रखा था। ये स्टॉक जो अगर 2320 के ऊपर निकलता है तभी हमारा जो है ट्रेड एक्टिवेट होता है। तो मैंने जो है पहले से ही हमारे मेंबर्स ओनली ग्रुप है वहाँ पे शेयर कर दिया था।
अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है हमारा YOUTUBE MEMBERSHIP, वो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लोग एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो तो सब्सक्राइब के बाजू में ये जो है ज्वाइन बटन का आपको बटन मिल जाएगा, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लोग एप्पल यूज़र हो तो आपको जो है मैं पिन कमेंट में जो है लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है तो वहाँ से आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए हम लोग जो है फर्स्ट हमारी एंट्री हुई इस दिन पे। अभी हम लोग देखें तो सेकेंड दिन पे आप लोग देखोगे तो ऑलमोस्ट ये स्टॉक 15% अप था। हमारे क्वांटिटी, हमारी बाइंग प्राइस से जो है स्टॉक ऑलमोस्ट 18% यहाँ पे मूव, मूव कर चुका था स्टॉक। फिर हम लोग देखते हैं तीसरे दिन पे क्या हुआ, तो स्टॉक ने जो है हाई लगाया समवेयर अबाउट 2855 के अराउंड एंड हमको जो है अच्छा पैसा मिल रहा था। ऑलमोस्ट 23% 2-3 दिन में जो है हमको मिल रहा था, बट हम लोग ने बुक नहीं किया। उस दिन आप लोग देखोगे तो वॉल्यूम्स भी जो है बहुत ही अच्छे आ रहे थे, तो यहाँ पे जो है और हमारा जो है कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया था। अगर मैं बात करूँ रेजिस्टेंस की तो हमारा समवेयर अबाउट 3000 के अराउंड जो है रेजिस्टेंस बन रहा था। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं तो साइडवेज होने शुरू हो चुका है हमारा, अ, एंजल वन का ट्रेड। अगर आप लोग देखोगे तो स्टॉक नीचे आया, वापस से रिटेस्ट किया, वापस से हमारा जो ब्रेकआउट का लेवल था वहीं पे आके स्टॉक ने रिटेस्ट किया। अगर आप लोग को टेक्निकल एनालिसिस पता है तो कोई भी स्टॉक ब्रेकआउट करता है वो रेजिस्टेंस होता है एंड ब्रेकआउट के बाद वो स्टॉक का जो हमारा सपोर्ट की तरह वो लेवल एक्ट करता है। तो इसमें भी सेम हुआ, हमारा जो, अ, स-, अ, सपोर्ट था 2320 के अराउंड सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जो वापस से स्टॉक ने अच्छी स्ट्रेंथ दिखाई। तो यहाँ पे जो है मेरा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया सेकेंड टाइम जब मैंने अपने मेंबर्स के साथ जो ये वाला स्टॉक वापस से शेयर किया। अगर आप लोग देखोगे तो 1 मंथ अगो वापस से हम लोग ने शेयर किया था। एंजल वन रिटेस्ट कंफर्म हो गया है, hold with patient, it will be rocket soon. And आपको पता है कि क्या करना है। DISCLAIMER, not any buying और सेलिंग रिकमेंडेशन। तो मैं यहाँ पे टिप्स नहीं देता हूँ, बट आपको जो है मैं सिखाने आता हूँ। तो उस दिन आप लोग देखोगे तो डोजी पैटर्न बन ही रहा था हमारा सेकेंड टाइम हमारी जो है एंट्री हुई इस स्टॉक में। अभी हम लोग बात करें यहाँ पे जो है आप लोग देखोगे तो वापस से स्टॉक कंसोलिडेशन हुआ। यहाँ पे जो है स्टॉक वापस से एक कंसोलिडेशन में जाने लगा। मेंबर्स की हम लोग बात करें तो मेंबर्स के लिए जो है मैंने सेकेंड टाइम यहाँ पे एंट्री करवाई। पर्सनली मेरी खुद की थर्ड टाइम ये वाली एंट्री थी। इस दिन मैंने जो है स्टॉक को अगेन तीसरी टाइम बाय किया एंड मेंबर्स के लिए सेकेंड टाइम ट्यूसडे फर्स्ट अक्टूबर को, क्योंकि ये आप लोग देख रहे हो ऊपर गया, थोड़ा बहुत नीचे आया एंड कंसोलिडेशन करके एक यहाँ पे मेरे को जो है छोटा सा ब्रेकआउट लग रहा था, तभी मैंने जो है इस स्टॉक को वापस से शेयर किया अपने members only. I am adding some more quantity in Angel One at 2623 with red line SL with small risk and will explain on Saturday live video. तो यहाँ पे मैंने उनके साथ सेकंड टाइम एंट्री करवाई 2623 के आसपास एंड वो जो पूरा एक्सप्लेनेशन होता है वीक का, वो मैं सैटरडे हमारा जो है लाइव सेशन होता है हमारे मेंबर्स के साथ, वो मैंने उधर शेयर किया।
अभी आप लोग देखोगे तो यहाँ पे जो एंट्री हुई उसके तीसरे दिन ही आप लोग देखो तो अच्छी एक कैंडल के साथ ब्रेकआउट हो चुका है। हमारी सेकेंड एंट्री भी जो है सक्सेसफुल रही। एंड उसके बाद आप लोगों को मालूम ही है स्टॉक ने क्या परफॉर्म किया, बहुत ही बढ़िया जो है स्टॉक ने पिछला जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था वो भी ब्रेकआउट कर दिया। अभी ये स्टॉक को जो है मैंने एग्जिट कहाँ पे किया तो समवेयर अबाउट 2900 से 3000 के बीच में जो है मैंने सारा का सारा कुछ मैंने सेल ऑफ कर दिया। परसेंटेज वाइज मैं आपको बताऊं तो मैंने क्या किया, कितना कमाया। फर्स्ट एंट्री से हम लोग बात करें 2320 से समवेयर अबाउट 3000 बनता है हमारा 30% गेन। तो यहाँ पे ओवरऑल फर्स्ट एंट्री के बाद जो है मैंने 30% कमाया एंड बाइंग एवरेज करते करते 20% मैंने प्रॉफिट बुक किया ओवरऑल। वो भी मैंने ये जो है हमारे यूट्यूब में शेयर किया हुआ है। एंड आप लोग देखोगे I exited all and now got overall 29% seven day ago. उसके पहले भी मैंने नीचे एक पोस्ट किया हुआ था, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। तो पूरा का पूरा जो है मैं अपना ट्रेड प्लान करता हूँ, कुछ भी ऐड करता हूँ, एग्जिट करता हूँ, तो पूरा मैं जो है प्राइम मेंबरशिप में डालता ही डालता हूँ। फिर अभी आप लोग देखोगे तो यहाँ पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस था एंड अभी स्टॉक जो है फ़िलहाल नीचे आया हुआ है, वापस से अपना जो प्रीवियस ब्रेकआउट था वहाँ पे रिटेस्ट करने आया हुआ है। तो यहाँ पे जो है ये था मेरा ओवरऑल एंजल वन का ट्रेड सेटअप। तीन बार मैंने पर्सनली एंट्री की, कहीं ना कहीं आप लोग देखोगे तो ट्रेंड जो है चेंज हो रहा था, ऐसा लग रहा है मेरे को। इस वजह से जो है मैंने कॉन्फिडेंस के साथ एंट्री करवाई। आप लोग देखोगे तो ट्रेंड जो है यहाँ से चेंज हो रहा है। तो ये था हमारा ओवरऑल वीडियो। ये सिर्फ जो है मैं आ, समझा रहा था टेक्निक कैसे हम लोग ने पिरामिडिंग की। जब स्ट्रॉन्ग हो रहा था स्टॉक तभी पिरामिडिंग की, ऐसे नहीं कि गिर रहा था तभी हम लोग ने जो है पिरामिडिंग की थी। तो ओवरऑल ये था मेरा ट्रेड प्लान एंड जो है थर्टी परसेंटेज अराउंड जो है मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया। अभी मैं वापस से इसमें एंट्री प्लान करूंगा, अगर प्लान करूंगा तो मैं मेंबरशिप में बता ही दूंगा। तो ओवरऑल ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आप लोगों को मज़ा आया हो वीडियो में तो एक बार लाइक करना एंड सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। Thank you so much for watching. जय हिंद।